और अंगाबाद में बिहार में प्रधार मंत्री का संबोधन शुरू हो चुका है सीधे लेकर शलते हैं आपको करता हूं विश्व प्रसिद्ध सुर्य मंदीर उंगेश्वरी माता और देव कुण्ड के इपवित्र भूमिके हम नमन करिद्वी रहुनी सब के प्रणाम करी थी भगवान बास करके कुरुपा रहुआ सब पर बनल रहे साथियों अवरंगाबाद की धर्ती अनेक स्वातंत्र सेदानियों की जन्वस्तली है कि बिहार बिहार विभूती अनुग्र नारायन सीजी जैसे महापुरुषों की जन्व भूमी है आज उसी अवरंगाबाद की भूमी पर बिहार के विकास का एक नया अध्याय लिखा जा रहा है आज यहां करीब साड़े 21,000 करोड रुपे की विकास परियोजनाओं का उद्गातन और सिलान्यास हुआ है इन परियोजनाओं में रोण इंफ्रासेक्टर से जुड़ी कई परियोजना है इनमें रेल इंफ्रासेक्टर से जुड़े काम भी है और इनमें आधुनिक बिहार की मजबुत जलग भी है आज यहाँ आमस दर्भंगा फोर लेंड कोरिडोर का सिलान्यास हुआ है आज ही दानापूर बेटा फोर लेंड एलिवेटेड रोड का सिलान्यास भी हुआ है पटना रिंग रोड के शेरपूर से दिगवारा खन का चलान्यास भी हुआ है और यही एंडिये की पहचान है हम काम की शुरुआद भी करते हैं काम पूरा भी करते हैं और हमी उसे जनता जनाजन को समर्पिद भी करते हैं कि यह मोदी की गारंटी है कि मोदी के गारंटी है आज भी भोजपुर जिले में आरा बाइपास रेलाइन की नीव भी रखी गई है आज नमामी गंगे अभियान के तहद भी बिहार को बारा परियोजनाओं के सौगात मिली है मुझे पता है कि बिहार के लोग और खासका रावरंगाबाद के मेरे भाई बेन बनारस कोलगता एक्सप्रेस वे का भी इंतजार कर रहे हैं इस एक्सप्रेस वे से यूपी भी केवल कुछ गंटों की दिरूपर रहेगा और कुछ गंटे में ही कोल गता भी पहुँच जाएंगे और यही NDA के काम करने का तरीका है बिहार में विकास की ये जुग गंगा बहने जा रही है मैं इसके लिए आप सभी को बिहार बास्यों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों आज बिहार की धर्ती पर मेरा आना कई माईनों में खास है अभी कुछ दिन पहले ही बिहार के गव्रव करपुरी ठाकुर्जी को देश ने भारत रत्न दिया है ये सम्मान पूरे बिहार का सम्मान है ये सम्मान समुच्चे बिहार के सम्मान है अभी कुछ दिन पहले अयोध्या में राम लला के भग्व मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा भी हुई है अयोध्या में राम लला भी राजमार वो ये है तो स्वाबावित है कि सबसे ज़्यादा खुशी माता सीता की धर्ती पर ही मनाई जाएगी राम लला की प्रान प्रतिष्ठा को लेकर बिहार जिस आनन्द में डुआ बिहार के लोगों ने जता हुट्सों मनाया राम लला को जो उपहार बेजे है मैं वो खुशी आप से साजहा करने आया और इसके साथ ही बिहार ने एक बार फिर डबल एंजिन के रप्तार भी पकड़ लिये है इसलिए बिहार इस समय पूरे उच्छा में भी है और आत्म विश्वास से भी बड़ा हुआ है मैं उच्छा मेरे सामने इतनी बड़ी संख्या में मौजूद माताए बैने नवजवान और जहां पर मेरी नजर पहुच रही है उच्छा उमंग से भरे आप लोग इतनी बड़ी तादाज में आसिरवाद देने आये हैं आपके चहरों के चमक बिहार को लूटने का सपना देखने वालों के चहरों पर हवाईयां उड़ा रही है साथियों एंडिये की सक्ति बढ़ने के बार बिहार में परिवारवादी राजलिती हाशिये पर जाने लगी है परिवारवाजी राजलिती की एक और विड़मना है माबाप से बिरासत में पार्टी और कुर्सी तो मिल जाती है लेकिन माबाप की सरकारों के काम का एक बार भी जिक्र करने की हिम्मत नहीं पड़ती है यह है परिवारवादी पार्टियों की हालत मैंने तो सुना है कि इनकी पार्टी के बड़े-बड़े नेता भी इस बार बिहार में लोग सभा का चुनाव लड़ने के लिए तैयारी नहीं हो रहे हैं और मैंने तो पार्लामेंट में कहा था कि सब भाग रहे हैं आपने देखा होगा अब लोग सभा का चुनाव लड़ना नहीं चाहते हैं राजसभा की सीटे खुद रहे हैं लोग जनता साथ देने को तैयार नहीं है और यह है आपके विश्वास आपका उस्षा आपके संकल्प की ताकर मोदी इसी विश्वास के लिए बिहार की जनता को दन्यवास करने के लिए आया है साथियों एक दिन में इतने व्यापक सर पर विकास का ये आंदोलन इसका गवा है कि डबल इंजिन सरकार में बडलाव कितनी तेजी से होता है आज जो सडक और हाइवे से जुड़े काम हुए हैं उनसे बिहार के अनेक जिनों की तस्वीर बदलने जा रही हैं गया जहानाबाच, नालंदा, पतना, वैशाली, समस्तिपूर और दर्भंगा के लोगों को आदुनिक यातायात का अभूत्पुर्व अनुभव मिलेगा इसी तरह बोद गया, विश्णुपत, राजगीर, नालंदा, वैशाली, पावापुरी, पोखर और जहानाबाद में नाजार जुन की गुफाओं तक का पहुतना भी आसान हो जाएगा बिहार के सभी शहर, तीन फॉर्परेटन की अपार संभावनाओं से जुड़े हुए दर्भंगा एरपोर्ट और बीटं में बनने वाले नए एरपोर्ट भी इस नए रोड इंफरा सक्टर से जुड़ेंगे इससे बहार से आने वाले लोगों के लिए भी आसानी होगी साथियों एक वो दौर था जब बिहार के ही लोग अपने ही गरों से निकलने में डरते थे एक ये दोड है जब बिहार में परियतन की संभावनाएं दिक्सित हो रही है बिहार को बंदे भारत और अमरत भारत जैसी आदुनिक ट्रेने मिली अमरत स्टेशनों का विकास किया जा रहा है बिहार में जब पूराना दौर था राज्य को अशांती और सुरक्षा और आतं की आग में जोंक दिया गया था बिहार के युवाओं को प्रदेश छोड़कर पलाइन करना पड़ा और एक आज का दौर है जब हम युवाओं का स्किल डेवलप्पेंड करके उनका काउशल विकास कर रहे हैं बिहार के हस्त सिल्प को बढ़ावा देने के लिए हमने दो सो करोड रुपिय की लागत से बनने वाले एक तामोड की नीव रखी है ये नए बिहार की नई दिशा है ये बिहार की सकारात्मक सोच है ये इस बात की गारंटी है कि बिहार को हम वापस पुराने उस दौर में नहीं जाने देंगे साथियों बिहार आगे बढ़ेगा जब बिहार का गरीब आगे बढ़ेगा बिहार तब बे आगे बढ़ता ही जब बिहार के गरीब आगे बढ़ता है इसलिए हमारी सरकार देश के हर गरीब आदिवासी दली बंचीत का सामर्तब बनाने में जुटी है बिहार के लगबग नव करोर लाबारतियों को पी-एम गरीब कल्यान योजना का लाब मिल रहा है बिहार में उजवला योजना के पहत लगबग एक करोर चाधिक महिलाओं को मुप्त गैस कनेक्शन दिया गया है बिहार के करीब नबे लाग किसानों को पी-एम किसान सम्मान निजिकालाब मिल रहा है इन किसानों के बैंक खातों में बाइस हजार करोर रुपिय से अधिक ट्रांसफर किये गए हैं पांच वर्स पहले तक बिहार के गाउं में सिरफ दो प्रतिशत गरों तक नर से जल पहुँच रहा था आज यहां के नब्वे प्रतिशत से ज़्यादा गरों तक नर से जल पहुँच रहा है बिहार में असी लाज से ज़्यादा आईश्मान कारदारक है जिने पांच लाग रुपिय तक मुप्त इलाज की गारंटी मिली है हमारी सरकार दसकों से ठप पड़े उत्तर कोयल जलाश है इस परियोजना को जल पुरा करने के लिए भी पतिबद्ध है इस जलाश है से बिहार जारखन के चार जिलों में एक लाग हेक्टर खेतों की सीचाई के लिए पानी मिलने लगेगा साथियों बिहार का विकास ये मोदी की गारंटी है बिहार में सामती और कानून विवस्ता का राट ये मोदी की गारंटी है बिहार में बहन बेटियों को अधिकार ये मोदी की गारंटी है तीसरे तम में हमारी सरकार इनी गारंटियों को पुरा करने और विक्सित बिहार बनाने के लिए काम करने के लिए संकल्प बद्ध है आप सभी को एक बार बहुत बहुत बदाई आज विकास का उत्सव है मैं आप सबसे अगरे करता हूँ अपना मुबाइल फोन निकालिए उसकी फ्लेश लाइट चालू कीजिए आपके सबके मुबाइल की फ्लेश लाइट चालू कीजिए यह विकास का उत्सव मनाईए सब जो जो दूर दूर है वो भी करें हर कोई अपना मुबाइल पोन बाहर निकाले यह विकास का उत्सव मनाईए मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद